गुड मॉर्निंग बच्चों, glow of physics में आप सबका स्वागत है। प्यारे बच्चों, परिषदीय परीक्षा की तैयारी हेतु glow of physics परिवार के द्वारा महत्वपूर्ण तीन अंकों की वीडियो बन रही है, जिसके तहत पहली वीडियो जो मैंने आपको बना दी है और दूसरी वीडियो आपके लिए लाया हूं जो कि क्वेश्चन नंबर ग्यारह है और इस वीडियो का क्वेश्चन नंबर वन है। तो क्या कह रहा है बच्चों, आपके स्क्रीन पर है, तरंगाग्र किसे तरंगाग्र किसे कहते हैं, हाइगेंस के द्वितीयक तरंगिकाओं का सिद्धांत क्या है बच्चों। तो प्यारे बच्चों, वेव फ्रंट या तरंगाग्र के बारे में आप जानते हैं। तरंगाग्र क्या होता है, माध्यम में आपने ऐसा पृष्ठ खींचना है, ठीक है बच्चों, माध्यम में कंपन, जब माध्यम में कण कंपन करते हैं और तो माध्यम में आप ऐसा काल्पनिक पृष्ठ खींचना है जिसके प्रत्येक बिंदु पर जो है क्या हो बच्चों, कला क्या हो, समान हो, ठीक है बच्चों। तो ऐसे पृष्ठ को आप क्या कहते हैं बच्चों, तरंगाग्र कहते हैं। तो माध्यम में खींचा गया ऐसे ऐसा पृष्ठ जिसके प्रत्येक बिंदु पर जो है क्या होते हैं बच्चों, प्रत्येक बिंदु जो है समान कला में होते हैं, उन्हें तरंगाग्र कहते हैं बच्चों। और हाइगेंस के जो है बच्चों तीन सिद्धांत हैं, आपको उसको लिखना है बच्चों। मैंने आपको हल्के से जो है इसमें एक समरी के तौर पे ये बता दिया है बच्चों। तो प्यारे बच्चों, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है क्वेश्चन नंबर ग्यारह और इस वीडियो का पहला प्रश्न है। अब लिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर बारह, इस वीडियो का दूसरा क्वेश्चन जो कि अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है बच्चों। परस्पर संपर्क में रखे दो पतले लेंसों की संयुक्त फोकस दूरी ज्ञात कीजिए। प्यारे बच्चों, जब आपने दो मार्क्स या दो अंक के प्रश्न देखे होंगे उसमें भी ये प्रश्न मैंने आपको दिया था। तो इसका मतलब ये दोनों दो मार्क्स और तीन मार्क्स में पूछे जाने की पूरी संभावना है बच्चों। तो वन अपॉन एफ जो कंबाइंड लेंस है उसकी फोकस दूरी माना एफ है, पहले लेंस की फोकस दूरी एफ वन है और दूसरे लेंस की फोकस दूरी एफ टू है। तो one upon F is equal to one upon F one plus one upon F two. तो बच्चों आप इसको दो मार्क्स और तीन मार्क्स के लिए जरूर करेंगे बच्चों। तो प्यारे बच्चों, इस सीरीज का जो है तेरहवां क्वेश्चन तीन अंक का और इस वीडियो का तीसरा क्वेश्चन है बच्चों, क्या कह रहा है, बहुत ही महत्वपूर्ण है और आपको ये तीन या पांच मार्क्स में निश्चित तौर पे पूछा जाता है बच्चों। अवतल गोलीय पृष्ठ के लिए अपवर्तन का सूत्र निगमित कीजिए बच्चों। इसमें उत्तल भी है और अवतल भी है, लेकिन अवतल गोलीय पृष्ठ के पूछे जाने की बहुत ज्यादा संभावना रहती बच्चों। तो प्यारे बच्चों, थोड़ा सा बता दूं आपको, एन अपॉन भी minus one upon U बराबर होता है बच्चों N minus one upon R. ये आपको क्या करना है, डेरिवेट करना है बच्चों। और बच्चों बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप जरूर इसको ध्यान देंगे बच्चों। इस सीरीज का चौदहवां क्वेश्चन और वीडियो का चौथा क्वेश्चन आपके सामने, तीसरा क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन आपके सामने लाया हूं बच्चों। तो क्या कह रहा है, ट्रांसफार्मर का सिद्धांत क्या है, इसका सचित्र वर्णन कीजिए बच्चों। तो प्यारे बच्चों, ट्रांसफार्मर जो है ऐसा उपकरण है जो कि अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पे कार्य करता है। ये यह दो प्रकार का होता है, उच्चाई ट्रांसफार्मर और अपचाई ट्रांसफार्मर। तो प्यारे बच्चों, आपने इसका सचित्र वर्णन करना है और मैं उसमें उच्चाई और अपचाई दोनों ट्रांसफार्मर के बारे में आपको लिखना है बच्चों। ध्यान रखना है कि उच्चाई और अपचाई ट्रांसफार्मर में परिणमन अनुपात क्या होता है बच्चों। तो परिणमन अनुपात जो होता है बच्चों, आर बराबर होता है N S upon N P. ठीक है बच्चों, ऊंचाई के लिए जो है, ऊंचाई के लिए आर बड़ा होता है एक से और अपचाई के लिए आर छोटा होता है एक से। ठीक है बच्चों, ऊपर वाला जो है ऊंचाई के लिए है और नीचे वाला जो है अपचाई के लिए है। ठीक है बच्चों, जब जो है आर बड़ा होगा एक से, ये एक से बड़ा होगा तो निस्संदेह जो है द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या प्राथमिक कुंडली से ज्यादा होगी। जब आर का मान कम होगा एक से अपचाई के लिए तो द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या प्राथमिक कुंडली से क्या होगी बच्चों, कम होगी। पहले ऊंचाई में तो द्वितीय कुंडली में ज्यादा होंगे और अपचाई में द्वितीय कुंडली में क्या होंगे बच्चों, कम होंगे। ये मैं हल्का सा जो है आपको जो है एक टच दे रहा हूं बच्चों। प्यारे बच्चों, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है और बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आप इसको जरूर देखेंगे। वैसे आपको इसकी तैयारी करनी ही चाहिए बच्चों। ठीक है बच्चों, क्या कह रहा है बच्चों, अगला क्वेश्चन कह रहा है एलसीआर परिपथ, एलसीआर परिपथ की प्रतिबाधा का व्यंजक निगमित कीजिए बच्चों। तो प्यारे बच्चों, जेड बराबर अंडर रूट आर स्क्वायर, ये, ये निकालना है, R square plus X L minus X C का होल स्क्वायर। ठीक है बच्चों, आपको ये निगमित कर, निगमित करना है। ठीक है बच्चों, लिए चलते हैं आपको क्वेश्चन नंबर 16 की ओर। तो क्वेश्चन नंबर 16 क्या कह रहा है बच्चों, भंवर धाराएं किसे कहते हैं, भंवर धाराओं के अनुप्रयोग लिखिए। ठीक है बच्चों, ये दो तरीके से आपको पूछा जाता है। भंवर धाराओं से क्या हानियां होती हैं वो भी पूछा जा सकता है, और भंवर धाराओं के अनुप्रयोग क्या है। जहां भंवर धाराओं से नुकसान होता है तो वहां उसके लाभ भी हैं बच्चों। तो लाभ ज्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चों, लाभ भी हैं इसके। ठीक है बच्चों, तो भंवर धाराओं से क्या हानियां होती हैं वो भी आपको ध्यान रखना है बच्चों, और भंवर धाराओं के अनुप्रयोग क्या हैं उसको भी आपको ध्यान रखना है बच्चों।
तो क्वेश्चन नंबर सत्रह आपके स्क्रीन पे है। क्वेश्चन नंबर सत्रह क्या कह रहा है? स्वप्रेरण किसे कहते हैं? एक समतल वृत्ताकार कुंडली के लिए स्वप्रेरण गुणांक ज्ञात कीजिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार ये प्रश्न पूछा गया है बच्चों। अगला क्वेश्चन बच्चों आपके स्क्रीन पे है, अनुगमन वेग तथा धारा में क्या संबंध है बच्चों। ये दो नंबर में भी पूछा जाता है और तीन नंबर में भी इसके पूछे जाने की संभावना है। तो I is equal to होता है बच्चों N E A V D, ठीक है बच्चों, जहां वी डी क्या है, अनुगमन वेग है बच्चों। और अगला क्वेश्चन इसी से रिलेटेड जो है अगला क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों। क्या कह रहा है? अनुगमन वेग के आधार पर ओम के नियम की व्याख्या कीजिए। आपको ओम के नियम की क्या करनी है बच्चों, व्याख्या करनी है बच्चों। तो प्यारे बच्चों लिए चलते हैं आपको क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर बीस की ओर। ये क्वेश्चन नंबर बीस आपके स्क्रीन पर फ्लैश होता हुआ बच्चों। तो ये देखिए क्या कह रहा है बच्चों, विशिष्ट चालकता सिग्मा, धारा घनत्व जे तथा वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई में, यहाँ पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है बच्चों, ई में संबंध ज्ञात कीजिए बच्चों। ठीक है बच्चों, जे बराबर सिग्मा ई, ये आपको क्या करना है बच्चों, डेरिवेट करना है बच्चों। तो प्यारे बच्चों हमने यहाँ पर जो है आपको लगभग लगभग जो है तीन मार्क्स के जो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है उनको डिस्कस कर दिया है। दूसरी वीडियो जो है आपके लिए बना दी है बच्चों, और ये मैं छोटी-छोटी वीडियो रखना चाह रहा हूँ जिससे आपका इंटरेस्ट इसमें बना रहे। तो प्यारे बच्चों चैनल पर बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। प्यारे बच्चों यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें बच्चों। प्यारे बच्चों अब जो है आपके जो है परिषदीय परीक्षा समाप्त होने के बाद आपको जो है एग्जाम में बैठना है, उसके लिए जो है हम जो है जो science क्विज लाने वाले हैं, science से रिलेटेड जितने भी जीके हैं आपको मिलने वाला है। तो इसलिए बच्चों आप इस चैनल पर ज़रूर बने रहेंगे बच्चों। तो तब तक आपसे विदा लेते हैं इन्हीं आशाओं और प्रत्याशाओं के साथ कि आप हमारे glow of physics के परिवार के साथ बने रहेंगे। पुनः आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।